नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल different moods में एक बार फिर आपका स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में जानेंगे Jeevan Labh Scheme के बारे में, LIC Jeevan Labh. LIC की स्कीम्स में से हमारा सिर्फ ये दूसरा वीडियो है। पहला वीडियो हमने बनाया था प्रधानमंत्री वय वंदना योजना को लेकर, लेकिन आज ये जीवन लाभ को लेकर बनाया गया है। चलिए स्कीम्स की डिटेल्स को देखते हैं। दोस्तों LIC की ये स्कीम है जो इक्विटी मार्केट से रिलेटेड नहीं है, ये लाइफ इंश्योरेंस स्कीम है, इक्विटी मार्केट से कहीं रिलेटेड नहीं होती। एलिजिबिलिटी क्या है, यानी कौन इस स्कीम को ले सकता है। मिनिमम एज आठ साल होनी चाहिए, आठ साल से कम का बच्चा इसमें इन्वेस्ट नहीं कर सकता। और मैक्सिमम इस पॉलिसी को लेने के लिए एज अलग अलग तरह से निर्धारित की गई है। मैक्सिमम एज क्या है वो उस पर डिपेंड करेगा कि आपने पॉलिसी टर्म यानी कितने समय के लिए आप स्कीम लेना चाहते हैं। उसकी तीन ऑप्शंस हैं, आप ये स्कीम 16 साल के लिए, 21 साल के लिए या फिर 25 साल के लिए ले सकते हैं। तीन तरह के ऑप्शंस आपको मिलते हैं। अगर आप 16 साल का पॉलिसी टर्म लेते हैं तो आपकी मैक्सिमम एज 59 इयर्स तक हो सकती है। अगर आप 21 साल चूज करना चाहते हैं तो मैक्सिमम एज 54 हो सकती है और 25 इयर्स टर्म लेना चाहते हैं तो मैक्सिमम एज 50 इयर्स हो सकती है। इसको सिंपल तरीके से समझते हैं कि अगर आपकी एज 50 से ज्यादा है तो या तो आप 21 या 16 इयर्स वाला टेन्योर का पॉलिसी ले सकते हैं, ना कि आप 25 ईयर वाली ले पाएंगे। स्कीम को इस तरह से डिजाइन किया गया है कि मैच्योरिटी के वक्त पॉलिसी होल्डर की एज 75 ईयर या उसके आसपास हो, उससे ज्यादा नहीं होनी चाहिए। प्रीमियम पेइंग पीरियड यानी कि पीपीटी, कितने समय तक आपको इसके अंदर प्रीमियम देना है ये भी उस पर ही डिपेंड करता है कि आपने पॉलिसी टर्म कौन सा चूज किया है। अगर आपने 16 साल का पॉलिसी टर्म चूज किया है तो आपको 10 साल तक स्कीम में प्रीमियम देना है। अगर आपने पॉलिसी टर्म 21 इयर्स का चूज किया है तो आपको 15 साल तक प्रीमियम देना है और अगर 25 साल का पॉलिसी टर्म चूज किया है तो आपको 16 साल की पॉलिसी की लाइफ तक अपना प्रीमियम भरते रहना होगा। दोस्तों इसके अंदर मिनिमम जो सम एश्योर्ड है वो है दो लाख रुपए। दो लाख तीनों ही तरह के पॉलिसी टर्म के अंदर है, लेकिन जो मैक्सिमम सम एश्योर्ड है उसका लिमिट नहीं है। हालांकि उसका लिमिट नहीं है, लेकिन फिर भी आपके इनकम टैक्स रिटर्न्स को पिछले तीन साल की जो आपके रिटर्न्स होंगे उसको चेक किया जाएगा और उसके बेस पर ही एक लिमिट तक आपको मैक्सिमम सम एश्योर्ड दिया जाएगा। दो लाख रुपए मिनिमम सम एश्योर्ड रहेगा, इससे कम की स्कीम नहीं आती। जो बेसिक सम एश्योर्ड है वो अगर आप दो लाख रुपए से ज्यादा चूज करते हैं तो आप उसको दस हजार के मल्टीपल्स में ही चूज कर सकते हैं। यानी ये नहीं हो सकता कि आप दो लाख पांच हजार या दो लाख पंद्रह हजार, वो दो लाख दस हजार, दो लाख बीस हजार, दो लाख चालीस हजार, दस दस हजार रुपए करके आप उसको बढ़ा सकते हैं। टेन थाउजेंड के मल्टीपल्स में ही आप उसको ले सकते हैं। दोस्तों प्रीमियम पेमेंट के मामले में इस स्कीम के अंदर आपको दो तरह की छूट मिलती है। प्रीमियम आप इसका मंथली भी दे सकते हैं, क्वार्टरली दे सकते हैं, हाफ ईयरली दे सकते हैं या फिर ईयरली यानी साल में एक बार भी दे सकते हैं। अगर तो आप प्रीमियम इसका मंथली देते हैं या फिर क्वार्टरली देते हैं तो आपको जो रूटीन का प्रीमियम है वही पे करना होगा। लेकिन अगर आप इसको हाफ ईयरली देते हैं तो आपको एक परसेंट डिस्काउंट मिलता है और अगर आप इसको ईयरली देते हैं यानी कि साल के शुरू होने पर पहले ही दिन आप प्रीमियम पे कर देते हैं तो आपको दो परसेंट प्रीमियम के अंदर रिबेट दिया जाता है। दूसरा रिबेट आता है सम एश्योर्ड बेसिस के ऊपर, यानी दो लाख से ऊपर आप जितनी ज्यादा अमाउंट की पॉलिसी लेंगे, जितना ज्यादा आपका बेसिक सम एश्योर्ड होगा उतना ज्यादा आपको डिस्काउंट दिया जाएगा। यानी कि दो लाख रुपए से अगर चार लाख नब्बे हजार रुपए तक की पॉलिसी लेते हैं तब तो आपको कोई इसका डिस्काउंट नहीं मिलेगा, लेकिन अगर पांच लाख रुपए से लेकर नौ लाख नब्बे हजार रुपए तक आप कोई भी पॉलिसी लेते हैं तो उसमें 1.25% बेसिक सम एश्योर्ड का आपको लेस दिया जाएगा। 10 लाख से चौदह लाख नब्बे हजार अगर आप पॉलिसी चूज करते हैं तो डेढ़ परसेंट और 15 लाख रुपए से या उससे ऊपर की पॉलिसी आप लेते हैं तो आपको पौने दो परसेंट यानी 1.75% का एक्स्ट्रा रिबेट दिया जाता है। दोस्तों वीडियो में आगे जो चीज इंपॉर्टेंट है वो ये है कि प्रीमियम शब्द जब भी हम यूज कर रहे हैं तो बेसिक प्रीमियम, उसके अंदर टैक्स इंक्लूड नहीं है, उसके अंदर राइडर्स अमाउंट इंक्लूड नहीं है, कोई भी एक्स्ट्रा जो उस पर और चार्जेस आपको पड़ते हैं वो इंक्लूड नहीं है। कोई भी डिस्काउंट मिलता है अगर प्रीमियम के ऊपर तो वो बेसिक जो प्रीमियम आपका है टैक्स और राइडर अमाउंट के अलावा उसी पर आपको प्रीमियम पे छूट मिलती है। दोस्तों आप बात करते हैं उस पहलू की जिसके लिए कोई भी इंसान किसी पॉलिसी के अंदर, किसी स्कीम के अंदर इन्वेस्ट करता है, यानी कि अल्टीमेटली इन्वेस्टमेंट का हमें क्या बेनिफिट मिलने वाला है, उस पॉलिसी को लेने का हमें क्या बेनिफिट है। तो ये बेनिफिट LIC के केस में आपको दो तरह से मिलता है। इन केस ऑफ मैच्योरिटी, यानी कि पॉलिसी होल्डर ठीक ठाक है, जिंदा है तो मैच्योरिटी के केस में, या फिर डेथ केस के अंदर, यानी पॉलिसी पीरियड के दौरान उसकी डेथ होती है। तो पहले देखते हैं कि डेथ केस के अंदर क्या मिलेगा। दोस्तों डेथ केस के अंदर बेसिक सम एश्योर्ड या फिर seven times of annualised premium, यानी कि सालाना जो आपका प्रीमियम है उसका सात गुना, सालाना प्रीमियम जितना आप भर रहे हैं उसका सात गुना, या बेसिक सम एश्योर्ड जितने की आपने पॉलिसी ली है, इन दोनों में से जो रकम ज्यादा होगी वो डेथ टाइम के ऊपर आपको मिलेगी, अलॉन्ग विद रिविजनरी बोनसेस या फाइनल बोनस। अगर पॉलिसी 15 साल चल चुकी है तो फाइनल बोनस भी मिलता है, उससे पहले अगर पॉलिसी होल्डर की डेथ होती है तो रिविजनरी बोनस मिलते हैं। इस तरह से बेसिक सम एश्योर्ड या फिर seven times of annualised premium, इन दोनों में से जो हायर हो प्लस रिविजनरी बोनसेस वो सारे मिलते हैं। लेकिन एक चीज ये भी ध्यान रखिएगा, पॉलिसी अगर एक साल से कम चली है तो भी डेथ केस के अंदर जो आपका डेथ बेनिफिट है वो जो आपका प्रीमियम है उसका 105% से कम नहीं हो सकता। किसी भी केस में डेथ केस के अंदर बेनिफिट आपका 105% से कम नहीं होगा। दोस्तों मैच्योरिटी की अगर बात करें तो आपको basic sum assured plus revisionary bonus plus final additional bonus, वही 15 साल तक अगर आपकी पॉलिसी चल चुकी है तो उसके फाइनल एडिशनल बोनस भी आपको मिल जाता है। आप इस बोनस को इंस्टॉलमेंट में भी ले सकते हैं, यानी आप वहां से उसकी किश्तें करवा सकते हैं, या मुझे आने वाले 5 साल तक, 10 साल तक या 15 साल तक ये लगातार हर महीने हर छः महीने बाद, हर साल इतना ही अमाउंट उसका मिलता रहे। उसके इंटरेस्ट के कैलकुलेशंस अलग हैं, उसके टेबल्स अलग हैं। या आप यूं भी कर सकते हैं कि आपने कुछ हिस्सा उसका मान लो 40 परसेंट, सिक्सटी परसेंट लमसम ले लिया एक बार, बाकी बचे हुए अमाउंट को आप पेंशन के तौर पर पाँच साल दस साल तक लेना चाहते हो, वो ऑप्शन भी खुली रहती है। लेकिन यहाँ ये ध्यान जरूर रखिएगा कि जिस भी ऑप्शन का चुनाव कर लेगा पॉलिसी होल्डर, उसके बाद उसे बदला नहीं जा सकता। अगर पॉलिसी होल्डर की डेथ हो जाती है तो जो नॉमिनी है उसके पास उस पेमेंट ऑप्शन को बदलने का कोई विकल्प नहीं होता। दोस्तों राइडर्स बेनिफिट मिलते हैं। राइडर बेनिफिट यानी कि एडिशनल बेनिफिट, कुछ ऐसे बेनिफिट्स होते हैं जो पॉलिसी के अंदर इंक्लूड नहीं है, उनको आप एक्स्ट्रा चार्जेस देकर कुछ एक्स्ट्रा पेमेंट करके साथ साथ एडिशनली वो बेनिफिट भी स्कीम के साथ ले सकते हैं। राइडर बेनिफिट्स LIC के अंदर जो भी मिलते हैं वो सभी स्कीम्स के अंदर अलग अलग तो हो सकते हैं, लेकिन एक राइडर बेनिफिट का रूल एंड रेगुलेशन सभी स्कीम्स के अंदर LIC का सेम होता है। इसके अंदर आपको चार तरह के राइडर बेनिफिट्स अवेलेबल हैं। पहले दो हैं जिनमें से आप किसी एक का चुनाव कर सकते हैं, एक्सीडेंटल डेथ और डिसेबिलिटी राइडर बेनिफिट या फिर LIC एक्सीडेंट बेनिफिट राइडर। इन दोनों में से आपको एक का चुनाव करना है। उसके बाद दोस्तों आपको दो तरह के और राइडर बेनिफिट्स इसके अंदर मिलते हैं, LIC new term insurance rider और LIC premium waiver benefit rider. Premium waiver benefit rider बहुत इंपॉर्टेंट है, ये 18 साल से कम वाले बच्चों के लिए तो बहुत ही अच्छा है। इसकी मेन चीज ये है कि अगर पॉलिसी होल्डर की डेथ होती है, मान लीजिए पॉलिसी आपने किसी 10 साल के बच्चे के नाम पर ली है, आप उसके अंदर रेगुलर प्रीमियम पे कर रहे हैं और पॉलिसी होल्डर जिंदा है लेकिन जो डिपॉजिटर है उसकी डेथ हो जाती है, तो प्रीमियम कौन भरेगा? इस केस के अंदर आप ये प्रीमियम वेवर राइडर बेनिफिट ले सकते हैं। थोड़ा एक्स्ट्रा प्रीमियम दीजिए, लेकिन आने वाले समय तक उस बच्चे की पॉलिसी चलती रहेगी, कोई प्रीमियम भी उसको नहीं देना पड़ेगा। ये 25 साल की उम्र तक वालों को, अगर 18 साल तक का बच्चा है तब ये राइडर बेनिफिट अवेलेबल है। अगर 25 साल तक की उम्र है लेकिन बच्चा अभी कमाने नहीं लगा है तब भी ये राइडर बेनिफिट काम करता रहता है। दोस्तों राइडर बेनिफिट जरूरी नहीं है कि पॉलिसी टर्म जितना है उतने के लिए ही आपको लेना होगा। अगर पॉलिसी आपकी 16 साल की है, राइडर बेनिफिट आप 4 साल का, 5 साल का, जितने टर्म का चाहे ले सकते हैं। अगर आपने पॉलिसी लेते समय राइडर बेनिफिट नहीं लिया है तो उसके बाद भी जिस भी समय चाहे आप ले सकते हैं, जिस भी समय चाहे उसको वापस छोड़ भी सकते हैं। दोस्तों किसी कारण से अगर आप प्रीमियम समय पर नहीं दे पाते हैं तो जीवन लाभ पॉलिसी के अंदर आपको ग्रेस पीरियड भी दिया जाता है, कोई इसकी एक्स्ट्रा पेनल्टी नहीं है और उस ग्रेस पीरियड के अंदर भी आपकी policy as it is continue रहती है। अगर आपने ईयरली, हाफ ईयरली या क्वार्टरली पेमेंट का चुनाव किया हुआ है तो आपके पास 30 दिनों का ग्रेस पीरियड है, और अगर आपने मंथली ऑप्शन का चुनाव किया तो आपके पास 15 दिनों का प्रीमियम पे करने के लिए ग्रेस पीरियड होता है। दोस्तों जीवन लाभ स्कीम के अगेंस्ट आपको लोन भी मिल सकता है। इस पॉलिसी में आप इन्वेस्ट जब कर चुके हैं तो आपको लोन मिलता है, लेकिन पॉलिसी में इन्वेस्ट करने के बाद दो साल जब आपको हो चुके हैं उसके बाद ही आप लोन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। उसके भी आगे थोड़े डिटेल्स और हैं, लेकिन उस वीडियो में हम यहाँ उसको डिस्कस नहीं करेंगे। बात करते हैं इनकम टैक्स की। इनकम टैक्स के अंदर ये पॉलिसी आपको छूट दिलवाती है। सेक्शन टेन टेन डी के अंदर इसकी छूट मिलती है। एटीसी के अंदर जो प्रीमियम आप डिपॉजिट करवाते हैं उसकी भी छूट मिलती है। मैच्योरिटी इसकी हंड्रेड परसेंट टैक्स फ्री है टेन टेन डी के अंदर। दोस्तों, कितने अमाउंट के ऊपर कितना आपका प्रीमियम बनेगा इसका एक टेबुलर चार्ट है जो LIC time to time issue करती है। इस समय Table 936 चल रहा है इस पॉलिसी के लिए, और पुरानी जिनके लिए हुई हैं उनका वही कंटिन्यू रहेगा, लेकिन आज के हिसाब से 936 चल रहा है। अगर आप में से किसी को वो टेबल चाहिए हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में जाकर लिख सकते हैं, हम आपको टेबल वो सेंड कर देंगे। कोई सवाल है तब भी आप नीचे कमेंट बॉक्स में जाकर जरूर लिखिए। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। देखते रहें different moods. Thank you.